सो नाउ स्टूडेंट्स, अभी तक हमने ये देखा है कि हम एडवर्ड को यूज़ करते हुए अपनी, अपनी कंपेन कैसे बना सकते हैं। उसके हमने डिफरेंट अभी कॉन्फ़िगरेशन के पैरामीटर देखे हैं। ये स्टेप नंबर वन था, यानी हमने गूगल को ये तो बता दिया कि क्या चीज़ यूज़र को दिखानी है जब ऐड पे क्लिक हो और कितनी अमाउंट मैं डिडक्ट करवाने के लिए मैंने बता दिया गूगल को कि कितने पैसे डिडक्ट हों जब कोई यूज़र ऐड पे क्लिक करे। That was the first thing, यानी main thing. Second thing would be your dashboard. Dashboard से मुराद ये है कि अब मुझे ये ट्रैक भी तो करना है कि जो मैंने कंपेन चलाई थी उसकी हेल्थ क्या है। हेल्थ से मुराद ये है कि कितने लोगों ने क्लिक कर ली है, कितने लोगों ने उसको विजिट कर ली है, कितने मेरे सी टी आर है, क्लिक थ्रू रेट है, क्या सी पी सी चल रहा है मेरा, क्या क्लिक पर कॉस्ट पर क्लिक चल रही है, कितने यू-, लोगों ने क्लिक कर लिया है, नहीं कर लिया, एंड सो ऑन। और अ, जो कितने एड्स हैं वो नज़र आना शुरू हो गए हैं। इसको हम लोग बोलते हैं एनालिटिक्स। एनालिटिक्स से मुराद ये होती है कि आप यूज़र को ये बताते हैं कि जो कंपेन स्टार्ट की थी उसकी अभी तक प्रोग्रेस क्या चल रही है, हेल्थ क्या है। क्या जैसा हमने ये बात की थी ना कि जब हम कोई marketing की चीज़ लॉन्च करते हैं तो आपको उसको मेजर भी करना पड़ता है कि फॉर एग्जांपल मैं अगर डेली के तीन सौ रुपये लगा रहा हूँ, यानी थ्री डॉलर पर डे लगा रहा हूँ, तो एक महीने के बन गए तकरीबन नाइन्टी डॉलर। तो इसका मतलब है मैं अगर महीने का नौ हज़ार रुपये लगा रहा हूँ, अगर मैं सौ रुपये का डॉलर कंसिडर करूँ तो उसके अगेंस्ट मुझे मिल क्या रहा है as a company, R O I क्या है, क्या मुझे वो रिजल्ट अचीव हो रहा है जो होना चाहिए था कि नहीं। ये Google Analytics is a very good tool to let us know कि जो हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जितने पैसे हमने लगाए हैं, क्या उन, उन पैसों के अगेंस्ट पोटेंशियली क्या परफॉर्मेंस रह रही है मेरे एडवर्टीजमेंट की। मतलब क्या मुझे कीवर्ड इंप्रूव करने की ज़रूरत है, क्या ऑडियंस मैंने ज़्यादा तो नहीं सिलेक्ट कर ली, क्या जो मेरा एड, जो बैनर है, ऐड का टेक्स्ट है, क्या उसमें कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। यानी जो मेरी कंपेन की हेल्थ है, रन तो वो होना शुरू हो गई, लेकिन जो उसकी हेल्थ है उसको मॉनिटर करने के लिए बेसिकली हम गूगल एनालिटिक्स यूज करते हैं। तो let me guide you through कि गूगल एनालिटिक्स पे लॉगिन कैसे करना। बड़ा आसान सा तरीका है, गूगल पे जाएं, सिंपल लिखें Google Analytics, you will end up with this, this link. सिर्फ गूगल एनालिटिक्स पे क्लिक करें तो आपके सामने ये लॉगिन पेज खुल जाएगा। सिर्फ यहाँ देखिएगा टॉप लेफ्ट पे लिखा हुआ आ रहा है गूगल एनालिटिक्स। अब ये जीमेल नहीं है, तो मैं उसी अकाउंट के थ्रू लॉगिन कर रहा हूँ जिस अकाउंट के थ्रू लॉगिन करके मैंने एडवर्ड बनाया था। मैं लॉगिन किया इधर, उसने पासवर्ड पूछा मुझसे, मैंने पासवर्ड एंटर किया तो I will end up with this UI. Now this is Google Analytics home. ये अभी आप देखें, अभी क्योंकि मैंने कुछ भी लिंक नहीं किया है तो मुझे वो दिखा रहा है users, sessions, bounce rate, session duration. अब यहाँ मेरे पास ये पैनल चल रहा है, तो मैंने कुछ कॉन्फ़िगरेशंस अभी ऑलरेडी की हुई हैं, तो लेकिन अभी मैंने कोई लाइव डाटा नहीं किया। मैं जब एडमिन पे जाऊंगा तो अब आप ये देख सकते हैं कि मैंने एक प्रेस्टाशॉप स्टोर, एक जंकीज स्टोर, ये मेरे कुछ एसेट्स हैं। एसेट्स से मुराद ये है कि मैंने कुछ ऑलरेडी कॉन्फ़िगरेशंस की हुई हैं। एडवर्ड पे registration के वक्त जो आपने अपनी वेबसाइट दी होंगी वो आपको अपनी यहाँ पे नज़र आ रही होंगी। अब मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल एडवर्ड लिंकिंग पे जाता हूँ। मैं एडवर्ड लिंकिंग पे गया तो मुझे वो ये कह रहा है कि सिलेक्ट द एडवर्ड अकाउंट। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास एक एडवर्ड का अकाउंट आ रहा है, मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया। ये वही एडवर्ड का अकाउंट है जिसके थ्रू मैंने अभी कैंपेन क्रिएट की थी। मैंने कंटिन्यू किया तो अब वो मुझे कह रहे हैं कि अपनी एडवर्ड के अकाउंट का लिंक दें। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ journey, then my AdWord account will be link. मैं उसे कहता हूँ कि तमाम वेबसाइट का डेटा मेरे अकाउंट में इससे लिंक कर दो। Keep this thing in mind. अब मैं कर क्या रहा हूँ, मैं एडवर्ड जो मैंने क्रिएट किया था उसको लिंक कर रहा हूं गूगल एनालिटिक्स के साथ। मतलब ये है कि लोग तो आएंगे मेरे एडवर्ड के ऊपर, लेकिन जो जितने लोग आ रहे हैं उसका जो डेटा है, उसकी जो ट्रैफिक है, वो गूगल एनालिटिक्स ने शो करनी है। तो आप यहां समझें कि मैं दोनों को आपस में लिंक कर रहा हूं, दोनों का बॉन्ड आपस में क्रिएट कर रहा हूं ताकि गूगल एडवर्ड का डेटा मैं व्यू कर सकूं गूगल एनालिटिक्स में। उसके बाद मैं क्रिएट करता हूं कि लिंक अकाउंट, तो it will link out something like this, और when I click on done with, तो अब ये उसने, अब आप देखें उसने एक लिंक क्रिएट कर दिए एडवर्ड के अगेंस्ट। एंड एडवर्ड का नाम रखा है मैंने जर्नी, और जो ये एडवर्ड आईडी है ये वही है जो मैंने अभी कैंपेन क्रिएट की थी उसकी आईडी है। सो, अभी ऑब्वियसली क्योंकि मेरे पास यहाँ पे डाटा नहीं है तो obviously this will be an empty one, क्योंकि अब मैं अगर फॉर एग्जांपल होम पे जाता हूँ तो नाउ यू कैन सी कि अभी यहाँ पे डाटा कुछ नहीं है, कोई विजिटर्स नहीं है, कुछ नहीं है, क्योंकि अभी मैंने आई मीन कुछ देर पहले तो अभी मैंने कैंपेन क्रिएट की थी। अमूमन जो कैंपेन है वो, अ, दस पंद्रह मिनट में उसमें डाटा नहीं आता। तो let me show you an already running campaign. So ये एक स्नैपशॉट है गूगल एडवर्ड का and, uh, click and cost data. जब आप लॉगिन करते हैं तो आपको इस तरह का एक ग्राफ नजर आ रहा होता है जिसमें आपके ऊपर आपके पास यहाँ पे कैंपेन का नाम आ रहा होता है, जैसे हमारी कैंपेन का नाम जर्नी था, यहाँ पे कैंपेन का नाम एक्सेसरीज है, वेरिएबल है। उसके बाद जो इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपने समझनी है।
वो ये है कि जो क्लिक्स हैं इस कंपेन के ऊपर, फॉर एग्जांपल ए डब्ल्यू एक्सेसरीज के ऊपर 26,933 क्लिक्स हो चुके हैं। ये बता रहे हैं कि अभी ये डाउन जा रहा है। This is 81% of total clicks, यानी टोटल क्लिक्स का जो बजट है एक्चुअली वो 32,000 है क्लिक्स का बजट, यानी क्लिक्स यूजर कर चुके हैं। कॉस्ट जो है वो 14,181 बजट है और 13,000 हो चुकी है इनकर। कॉस्ट पर क्लिक जो है इस कैंपेन के ऊपर वो 0.49 डॉलर है और, अ, एवरेज जो व्यूज हैं, एवरेज फॉर vu वो 0.43 है। सेशंस जो इस कैंपेन पे ऑलरेडी क्रिएट हो चुके हुए हैं वो आप कह लें 27,000 है। तो यू कैन सी कि क्लिक्स 26,000 है और सेशंस, या आप इसको आसान लफ्ज़ों में अगर समझाऊं मैं कि, अ, इंप्रेशन कितने मतलब पेज क्रिएट हुआ है वो 27,000 है। उसके बाद बाउंस रेट वो है 39.59% and then the page session 8.33 average for 6.9। तो ये हमारा एक डेटा है जो हमारा एडवर्ड एंड कॉस्ट से लिंकिंग है। जब आपकी कैंपेन रन होना शुरू हो जाती है तो दीज आर द मैट्रिक्स जिसके थ्रू आप अपनी कैंपेन को मॉनिटर कर सकते हैं। This is one aspect. And second graph which you can monitor is is sort of a graphical graph. ये बड़ा मजे का ग्राफ है। ये आपको ये बता रहा है कि जितने भी सेशंस क्रिएट हुए हैं उसकी हेल्थ क्या है, यानी एक पर्टिकुलर डेट से स्टार्ट हुआ, यहाँ देखें 150, 150, 150 डिप हुआ, then it is going up, going up, going up and on 29 August it is at the peak. यानी ये आपको मंथली बेसिस के ऊपर, यानी हर दिन के हिसाब से आपको नंबर ऑफ यूजर्स के आपको सेशन बता रहा है। ऑल सेशंस हैं 7.79% और इसमें जो यूजर्स के जो, जो सेशन बने हुए हैं उसकी पूरी एक ग्राफिकल रिपोर्ट आ रही है। यहाँ पे हमारे पास डे भी आता है, वीक भी आता है, मंथ भी आता है। सो ये एक और डायमेंशन है, एक और तरीका है अपनी वेबसाइट की ट्रैफिक को मॉनिटर करने का। उसके बाद इसी के अगेंस्ट आपकी कैंपेन के यहाँ पे क्लिक्स अगेन आ रहे हैं, कॉस्ट आ रही है, सीपीसी आ रहा है, यूजर्स आ रहे हैं, बिहेवियर आ रहा है एंड सो ऑन। सो ये चीज़ें आपको दिखाने का बेसिकली मकसद ये है कि आपको ये पता लगे कि आप जैसे ही पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं किसी कैंपेन में तो उस इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट क्या रिस्पॉन्स है, क्या ट्रैफिक जनरेट हो रही है आपकी एडवर्ड के थ्रू, वो आप यहां से मॉनिटर कर सकते हैं। तो Google Analytics is a very strong tool जो आपको, अ, आपको, आपको प्रोवाइड करता है Google to monitor and track your campaign.